So hello everyone, bank Nifty की एक और Live Trading वीडियो में आप लोगों का फिर से स्वागत है। एंड यहाँ पे चार्ट पे आप लोग देख पा रहे होंगे बैंक निफ्टी अपने डे हाई का ब्रेकआउट कर रहा है। तो यहाँ पे पीछे जो मोमेंटम दिख रहा है आपको, क्लोजिंग से बैंक निफ्टी ने सपोर्ट लिया है, तो रैंडम बायर्स को मार्केट ने यहाँ पे इन्वाइट किया है। एंड इसलिए एक छोटी सी सेलिंग साइड यानी कि पी साइड में हम लोग ट्रेड बनाने वाले हैं। निफ्टी भी आप लोग देख पा रहे होंगे क्लोजिंग का सपोर्ट जैसा ही कुछ बना रही है। एंड बैंक निफ्टी अच्छी कैंडल हमें दिखा रही है। तो यहाँ पे 45 क्वान्टिटीज़ हम लोग ऐड करेंगे इसके अंदर। एंड उसके बाद देखते हैं मार्केट में कि क्या पॉसिबिलिटी बनती है। हालांकि सेटअप तो हमारा बन रहा है ऐसे लंटिंग वाला। एंड देखते हैं अभी 45 क्वान्टिटीज़ बाय कर लेते हैं। प्राइस यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे 414-15 के आसपास हमारी बाइंग हुई है। एंड देखते हैं बाय करते ही थोड़ा बहुत प्रॉफिट लॉस जो चल रहा है वो आपके सामने है। एंड फिर से चार्ट पे अगर आप लोगों को मैं बताऊँ तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे थोड़ा बहुत रिजेक्शन भी दिखा रही है बैंक निफ्टी। एंड छोटा सा ही मोमेंटम चाहिए हम लोगों को। यहाँ से अगर मार्केट ने थोड़ा रेजिस्टेंस लिया है ना तो रैंडम बायर्स को निकालने के लिए एक डाउन साइड में मोमेंटम कर दे, इतने में हमारा छोटा सा जो टारगेट होता है वो हिट हो जाएगा। एंड वेट करते हैं, निफ्टी भी सही है, निफ्टी भी अपना क्लोजिंग का ब्रेकडाउन कर सकती है, तब तक बैंक निफ्टी अपना जो रैंडम बायर्स है इनको टारगेट करने के लिए नीचे की साइड में आ जाती है। एंड सबसे पहले अगर आप लोग डेली लाइव वीडियो देखना चाहते हो ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। एंड टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम पे trading से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन होती है वो आप लोगों को प्रोवाइड कर दी जाती है। एंड Stop Loss इसके अंदर हम लोग सबसे पहले सेट कर लेते हैं हमारा, जितना भी हम लोग डेली अपनी लिमिट रखते हैं 345 का इसके अंदर Stop Loss रखने वाले हैं। एंड 345 ही ट्रिगर प्राइस हम लोग रख देते हैं। एंड उसके बाद अच्छे से होल्ड करते हैं। Stop Loss लगाने का फ़ायदा तो आप लोगों को पता ही होगा कि अगर मार्केट में अचानक से अगेंस्ट साइड में बड़ा मोमेंटम होता है ना तो उसके अंदर आपका बड़ा लॉस नहीं होगा एंड उससे आप लोग बच सकते हो। तो अभी आप लोग देख पा रहे होंगे निफ्टी थोड़ा सपोर्ट दिखा रही है वापस से क्लोजिंग से। एंड बैंक निफ्टी वापस से ग्रीन कैंडल बना रही है, लेकिन ये अच्छी बात है क्योंकि बायर्स के लिए यहाँ पे एक और अपॉर्चुनिटी बन सकती है, तो उन सबका सेलेक्ट करने के लिए मार्केट डाउन साइड में मोमेंटम कर सकती है। एंड हम लोग छोटा सा ही अपना इंडेक्स चार्ट पे 100 से 120 पॉइंट का टारगेट रखेंगे कि इतना कैप्चर कर लें, उसके बाद देखते हैं, वेट करते हैं। ओके, तो मार्केट अच्छा खासा प्रॉफिट हमें दिखा रहा है। एंड यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे सेलिंग भी अच्छी खासी मार्केट के अंदर आ रही है। तो ज़्यादा नहीं, बस थोड़ी सी 2 से 3 कैंडल अगर वो रेड बन जाती है ना तो उतने में हमारा टारगेट हिट हो जाएगा एंड अपनी पोजीशन को एग्जिट करके निकल जाएंगे। निफ्टी भी जैसे ही क्लोजिंग का ब्रेकडाउन करेगी ना तो उसके बाद हमारा टारगेट हिट हो जाएगा। तो थोड़ा और वेट करते हैं, देखते हैं। अभी के लिए जितना भी प्रॉफिट चल रहा था वापस से मार्केट में कम तो हुआ है, तो थोड़ा वेट करेंगे, देखते हैं। वोलेटाइल मार्केट आप लोगों को दिख रहा होगा है। एंड वीडियो को लाइक कर देना अगर वीडियो अच्छी लगे तो, एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना डेली ऐसी ही Live Trading वीडियोस देखने के लिए। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे जो भी अच्छी ट्रेड होती है, कोई भी स्टॉक होता है एनालिसिस पर्पज़ के लिए आप लोगों को वहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाता है। एंड यहाँ पे कुछ प्रॉफिट अच्छा खासा मार्केट दिखा तो रहा है, अचानक से प्रॉफिट कम कर देता है मार्केट, उसके बाद फिर से वही प्रॉफिट चलने लगता है। तो ज़्यादा वेट नहीं करेंगे, थोड़ा वेट और करते हैं, उसके बाद देखते हैं।
हमारे सिर्फ टारगेट इसके अंदर 60 से पैंसठ पॉइंट ही है। अगर इंडेक्स चार्ट पे हम लोग 100 से 120 पॉइंट कैप्चर कर लेते हैं ना, तो इतने में हमारा टारगेट हिट हो जाएगा एंड उसके बाद अपनी पोजीशन को बुक करेंगे। तो थोड़ी देर और वेट करते हैं, उसके बाद देखते हैं, इन्फॉर्म करता हूँ मैं आपको। ओके, तो मार्केट में जो हमारा प्रॉफिट चल रहा था ना, वापस से लॉस में कन्वर्ट हो चुका है एंड अचानक से पूरी मार्केट अगेंस्ट साइड में मोमेंटम कर चुके हैं, यानी कि अच्छा खासा मार्केट में प्रॉफिट भी दिखा रहा था एंड पूरा प्रॉफिट वापस से मार्केट ने लॉस में कन्वर्ट कर दिया है। हालांकि अगर सपोर्ट चार्ट की बात करें तो वहाँ पे हम लोगों ने इंडेक्स चार्ट पे 120 पॉइंट के लगभग कैप्चर कर रखे थे, लेकिन कल जैसा हुआ था हमारे साथ वैसा ही आज हुआ। प्रीमियम हमें 50 पॉइंट भी देखने को नहीं मिले, नहीं बढ़े थे एंड इसने हमारी लिमिट हिट करा दी। अगर चार्ट पे अगर आप लोगों को ले जाके मैं बताऊँ ना, तो आप लोग देखोगे मार्केट में कि हम लोगों ने कुछ यहाँ पे ट्रेड बनाई थी एंड यहाँ से अगर आप लोग मेजर करोगे इस चीज़ को, तो मेजर करने के बाद आप लोग देख पाओगे कि लगभग अगर इसे मेज़र करें, कुछ इस जगह से हम लोगों ने ट्रेड बनाई थी एंड यहाँ तक हम लोगों ने पूरा मोमेंटम कैप्चर किया था। 118 पॉइंट हम लोगों ने इंडेक्स चार्ट पे कैप्चर किए थे, लेकिन उसके बाद भी प्रीमियम्स नहीं बढ़े एंड हालांकि हमें अपना एसएल हिट कराना।